कोयले की राजधानी धनबाद चुनाव के लिए तैयार है, लेकिन यहाँ जो अंडरमाइन फायर पिछले आठ दशक से आग जो लगी हुई है, इस इशू का समाधान सक्सेसिव गवर्नमेंट नहीं कर पाई है और अभी तक ये आग दहक रहा है। लगातार जो है योजनाएं बनाती रही गई, लगातार जो है कमेटियां कंस्टिट्यूट की गई, लगातार डायरेक्टर जनरल माइन सेफ्टी जो है वो रिपोर्ट तैयार करता रहा, लेकिन बात नहीं बन पाई। और ये पूरा जो झरिया का इलाका है वो पूरा बारूद के ढेर पे बैठा है, सब्सिडेंस प्रोन जोन है ये। आप देखिए ये सामने जो हमारे आप देख रहे हैं, ये देखिए ये ज़मीन पूरी धसी हुई है यहाँ पे। कब ये पूरा इलाका ज़मीन दोज हो जाएगा ये पता नहीं है। और ठीक मेरे सामने में वहाँ देखिए वो आग जो है वो दहक रहा है। कहा जाता है कि जब ये कोल इंडिया का नेशनलाइजेशन नहीं हुआ था उस वक्त जो है अनसाइंटिफिक माइनिंग की गई। जो प्राइवेट ओनर्स थे उन्होंने जमकर टॉप सिम जो होता है कोलियरी का, वहाँ से कोयले की खनन की, उसको एक्सप्लॉयट किया और एक स्पेशल क्वालिटी कोल जो है वो यहाँ से निकलता है, एक्सकैवेट किया जाता है, जिसका नाम जो है कोकिंग कोल है। और इसीलिए ये पूरा धनबाद का इलाका जो है उसको यहाँ पे कोल इंडिया की सब्सिडरी सब्सिडरी भी है, भारत कोकिंग कोल लिमिटेड के नाम से पीएसयू है, जो यहाँ पे माइनिंग का काम करती है। और कोकिंग कोल जो है उसे एक्सपोर्ट किया जाता है। एक वक्त था जब विदेशों में भी उसको एक्सपोर्ट किया जाता था, लेकिन अब जो चूंकि टॉप सिम पे आग लगा हुआ है तो ये कोयला जो है देश का रेवेन्यू भी बर्बाद हो रहा है। एक महंगा कोयला जो है वो जल कर यूं ही ढेर हो जा रहा है। और ये जो कोयला है इसका इस्तेमाल कुके, कोकिंग कोल है तो लोगों को ये ज़रूर संशय हो सकता है कि कहीं ये खाने बनाने वाली कोयला तो नहीं, लेकिन ये कोकिंग कोल जो है स्पेशल काइंड ऑफ कोल होता है जिसको फीड किया जाता है स्टील इंडस्ट्रीज़ को। ख़ास तौर से जो कोर सेक्टर हैं उन्हें इस तरह के कोयले की ज़रूरत पड़ती है और ये बाहर तक पहले जाता था। आज का आलम ये है कि यहाँ जो है पूरा आग लगा हुआ है टॉप सिम पे, देश के रेवेन्यू का भी नुकसान हो रहा है। रिहेबिलिटेशन प्लान यहाँ से यहाँ बनाया गया था बेशक कि झरिया जो है उस पूरे शहर को दूसरे जगह बसाया जाए, लेकिन ऐसा हो ना सका क्योंकि लोग जो डिसलॉज होने वाले हैं अपने रूट से, उनका साफ तौर से मानना है कि सरकार को उनके हित का ख्याल नहीं है। जिस तरह से उनको रखा गया है या जिस तरह का रिप्लेसमेंट उनको दिया जा रहा है वो बिल्कुल जानवरों की तरह है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब कोयला उद्योग था यहाँ पे और यहाँ से कोयला का खनन होता था तो कई तरह के रोजगार भी उन्हें मिला करती थी, और अब जो है आ, अगर उन्हें डिस्प्लेस किया जाएगा, विस्थापन का दंश अगर वो झेलते हैं तो रोजगार वो कहाँ से लाएंगे। अगर सरकार घर दे भी देती है, अव्वल तो वो रहने लायक नहीं है। रिहेबिलिटेशन प्लान बनाया है केंद्र सरकार ने, राज्य सरकार ने मिलके, और यहाँ जो कोल इंडिया की सब्सिडरी है उसने मिलके, लेकिन इस तरह का प्लान है जिसको जो है एमिकबली वो सूट ना तो जो विस्थापित होने वाले लोग हैं उनको हो रहा है, और ना ही कोल इंडिया के इंटरेस्ट को ही वो सूट कर रहा है। अगर ये कोयला जल जाता है तो फिर देश का एक स्टेट एक्सचेकर और जो केंद्र का एक्सचेकर है उस पर प्रभाव पड़ सकता है। ये कहा जा सकता है कि लम्हों ने खता की थी और सदियों ने सजा पाई है। प्राइवेट ओनर्स ने जो जिस तरह से अनसाइंटिफिक एक्सप्लोरेशन किया कोल का और जिस तरह से उसका माइनिंग किया, उसकी सज़ा जो है अब भुगतने पड़ रही है। जाहिर तौर पे सोचना होगा सरकार को कि आखिर पूरे शहर को इस तरह से बसाया जाए कि लोग जो हैं उन्हें रोजगार, रोजी रोजगार भी मिले और सुकून से वो रह भी सकें, तो फिर शायद इस कोयले का इसका एक्सकवेशन हो सकता है। और ये एक ऐसा इलाका है जहाँ पूरा जो इलाका है ये रेवेन्यू का एक बड़ा सोर्स है पूरे देश के लिए। और यही वजह है कि यहाँ पे यहाँ का इतिहास रहा है, रक्त रंजित इतिहास रहा है कि लगातार जो है ब्लड शेड होता रहा है, माफियाज जो हैं वो ऑपरेट करते हैं यहाँ पे। अभी भी अब जब आउटसोर्स हुआ, नेशनलाइजेशन के पहले बहुत स्थिति खराब थी मजदूरों की, तो इसको नेशनलाइज किया गया ताकि जो मजदूर हैं या यहाँ जो काम करने वाले हैं उन्हें उनका वाजिब हक मिल सके। लेकिन एक बार फिर अब जब एक लाख छिहत्तर हज़ार उस वक्त कर्मचारी हुआ करते थे, घट के वो अब पैंतालीस हज़ार छियालीस हज़ार रह चुके हैं। ये भी एक बड़ा एजेंडा है। लेकिन अभी भी अगर फिर से आउटसोर्स किया जा रहा है तो कहानी फिर उसी तरह की होगी। एक तो जो है यहाँ के लोग जो इस खनन के क्षेत्र में लगे हुए हैं उनको उनका वाजिब हक नहीं मिलेगा और देश के जो खनिज है वो भी बर्बाद हो रहा है। तो ऐसे सूरत में एक बड़ा एजेंडा ये बन सकता है। यहाँ जो आग ये यहाँ लगी हुई है, यहाँ के लोगों के भी दिल में वही आग लगी हुई है। अब देखना है कि वो आग एक एजेंडे में तब्दील होता है या नहीं। कैमरा पर्सन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, धनबाद।